Hello friend, welcome back to the my channel. Friend, मैं गौरव आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल the Gyaani stock market में। और आज हम डिस्कशन करने वाले हैं कल के लेवल के लिए Nifty और Banknifty के लिए कौन से लेवल इंपॉर्टेंट रहेंगे इंटरडे के लिए, वो देख लेंगे। और अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन क्लिक कर लेना ताकि आपके पास सारे नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पहुंचते रहें, हम जो भी अपडेट डालते हैं स्टॉक और लेवल से रिलेटेड। तो चलते हैं कल के लिए कौन से लेवल इंपॉर्टेंट रहेंगे वो देख लेते हैं। और 11 तारीख की छुट्टी रहेगी तो जो भी पोजीशन बनानी है कल इस पर आप करके चलना है आपको, ठीक है। सो आज Nifty 50 ने नया ऑल टाइम हाई लगा दिया है, बाईस सात सौ अड़सठ का हमें नया ऑल टाइम हाई देखने को मिला है। उस ऑल टाइम हाई से अगर आप देखोगे हमें प्रॉफिट बुकिंग भी देखने को मिली है। तो जितने भी रिटेल ट्रेडर हैं यहाँ से ये मत सोचना कि और भी बड़ी गिरावट हो सकती है, अभी आपको पेशेंस रखना है, बुल्स पीछे नहीं हटे हैं, थोड़ा बहुत मार्केट यहाँ से कंसोलिडेशन हो सकता है, फिर वापस से अगर अप्रोच दिखाता है, अपसाइड जाता है तो डेफिनेटली आपको यहाँ से तेईस हज़ार के लेवल की तरफ अप्रोच करता हुआ दिखाई दे सकता है Nifty 50, अगर H D F C bank support देने लग गया, क्योंकि पिछले दो दिन हो गए हैं H D F C bank कोई कामकाज ऐसा ठीक ठाक नहीं कर रहा है। अगर H D F C bank कामकाज करने लग गया और H D F C bank 1700 के लेवल छूने चला गया तो डेफिनेटली आपको जो है Nifty 50 और Banknifty दोनों के अंदर ही अच्छे खासे मूवमेंट होते हुए दिखाई देंगे, क्योंकि आज जो है आई सी आई के अंदर हमें मूवमेंट दिखा था, डेढ़ से दो परसेंट का मूवमेंट आया है। अगर H D F C bank support कर जाता है और वो चल पड़ता है तो डेफिनेटली जो है आपको Nifty 50 के अंदर भी और Banknifty के अंदर भी दोनों के दोनों ही इंडेक्स में आपको नए लेवल आते हुए दिखाई दे सकते हैं, क्योंकि H D F C bank जो है ठीक ठाक वेटेज रखता है Banknifty के अंदर भी और Nifty 50 के अंदर भी। तो आपको ध्यान रखना है, अभी यहाँ से बुल्स पीछे नहीं हटे हैं और ऐसा कोई भी संकेत नहीं है कि यहाँ से बहुत बड़ी गिरावट हो सकती है। हल्की फुल्की गिरावट के बाद वापस से ये बाउंस बैक कर सकता है, वापस से अपसाइड चल सकता है, तो इसलिए आपको केयरफुल रहना है। अकॉर्डिंग टू लेवल के अकॉर्डिंग प्ले करेंगे, हमें ना ही यहाँ से कोई लॉन्ग बनानी ना ही कोई शॉर्ट बनानी है। इंटरडे में जो भी हमें लेवल मिलेंगे उसके अकॉर्डिंग हम प्ले करते हुए चलेंगे। तो चलते हैं पाँच मिनट के चार्ट पर डिस्कशन कर लेते हैं कल के लिए कौन से लेवल इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं Nifty 50 के लिए। तो आज नया ऑल टाइम हाई बाईस हज़ार सात सौ अड़सठ का हमें देखने को मिला है और उसी ऑल टाइम हाई से जो है हमें दोनों बारी रेजिस्टेंस फेस करता हुआ दिखाई दिया। और मैंने आपको समझाया भी था, अगर अपसाइड कोई मूवमेंट आता भी है तो आपको ध्यान रखना है बाईस हज़ार सात सौ पचास के आसपास आपको अपना प्रॉफिट बुकिंग पे ध्यान रखना है, क्योंकि अपसाइड पे खुला आसमान है, कहीं से भी फॉल कर सकता है। तो एग्जैक्टली आप देखोगे गैप अप आने के बाद ये चीज़ मैंने मना की थी कि आपको गैप अप आने पे कोई भी इमीडिएट कॉल पुट नहीं लेनी है, तो एग्जैक्टली आपको छोड़ना चाहिए था। गैप अप आने के बाद जैसे ही इसने डाउनफॉल दिया है तो मैंने आपको कुछ लेवल डिस्कशन किए थे नीचे की साइड से, और मैंने आपको बताया भी था अगर आपको Nifty 50 बाईस हज़ार छः सौ अस्सी यानी कि इस लेवल पे कहीं सपोर्ट लेता हुआ दिखाई दे रहा है तो आपको ध्यान रखना है यहाँ से जो है वापस से ऊपर की साइड जाता हुआ दिखाई दे सकता है। तो एग्जैक्टली बाईस हज़ार छः सौ अस्सी पे जैसे ही आता है यहाँ सपोर्ट लेता है और यहाँ से ठीक ठाक बाउंस बैक आता है, जो इसको वापस से इसके ऑल टाइम हाई के पास लेके जाता है और वापस से रेजिस्टेंस फेस करने के बाद यहीं से ये फॉल करता है। तो जो मैंने लेवल डिस्कशन किया था, अगर उसके अकॉर्डिंग आप प्ले कर लेते मॉर्निंग में तो आपका ठीक ठाक ट्रेड बन जाता। और मैंने आपको समझाया भी था कि इमीडिएट कोई भी गैप अप पे हम बाइंग करके नहीं चलने वाले हैं, एक बार ही मार्केट को सेटल होने देंगे, उसके बाद ही अपना हम ट्रेड निकालेंगे। तो बाईस छः सौ अस्सी से आपका ठीक ठाक ट्रेड बन जाता और आप अपना प्रॉफिट लेके मार्केट को ऑब्जर्व कर सकते थे। ठीक है, जो हम लेवल डिस्कशन करते हैं उसको बस आपको केयरफुली वॉच करना है और किस तरीके से उस लेवल पे कामकाज हो रहा है उसके अकॉर्डिंगली आप अपनी पोजीशन बना सकते हैं। ठीक है, तो बात कर लेते हैं कल के लिए कौन से लेवल इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो देखो ध्यान क्या रखना है आपको अपसाइड पे, आज की जो क्लोजिंग हमें मिली है Nifty 50 की बाईस हज़ार छः सौ बयालीस की हमें एवरेज क्लोजिंग मिली है। तो आपको क्या ध्यान रखना है, अगर Nifty 50 बाईस हज़ार छः सौ साठ के ऊपर कामकाज करता हुआ दिखाई दे तो आपके क्या ध्यान रखना है, अगर इस लेवल के ऊपर Nifty 50 टिकता है यानी कामकाज इस लेवल के ऊपर आता हुआ दिखाई दे रहा है आपको, तो यहाँ से जो पहली अप्रोच Nifty 50 की होगी वो कहाँ की होगी, बाईस हज़ार छः सौ अस्सी से लेके सात सौ की रेंज की होने वाली है। यानी कि इस लेवल तक जो है Nifty 50 अप्रोच करता हुआ दिखाई दे सकता है, जाएगा, हर्डल फेस करने वाला है बाईस हज़ार सात सौ के आसपास। अगर कोई गैप अप आता है और ये गैप अप बाईस हज़ार सात सौ के ऊपर टिक के कामकाज करता है तो ध्यान रखना है आपको यहाँ से एक मूवमेंट मिल सकता है। अगर Nifty 50 बाईस हज़ार सात सौ पचास के ऊपर टिक के कामकाज करता है तो यहाँ से एक मूवमेंट देखने को मिल सकता है और मूवमेंट क्या होगा, बाईस हज़ार सात सौ पचास के आसपास की अप्रोच करता हुआ दिखाई देगा। यानी कि इस रेंज में आपको जो है Nifty 50 हर्डल फेस कर सकता है। यहाँ पे सेलर्स एक्टिव है तो बाईस हज़ार सात सौ पचास, बाईस हज़ार साठ के आसपास यानी कि ऑल टाइम हाई के आसपास ये हर्डल फेस कर सकता है। तो आप यहाँ पे अपना प्रॉफिट बुक करके हट सकते हो। अगर बाईस हज़ार सात सौ पचास के ऊपर टिकता है, साठ के ऊपर टिकता है, ठीक ठाक कामकाज आपको इस लेवल के ऊपर होता हुआ दिखाई दे सकता देता है तो यहाँ से ये अप्रोच कर सकता है बाईस हज़ार आठ सौ की तरफ। तो आपको ध्यान रखना है बाईस हज़ार सात सौ नब्बे के आसपास या इससे थोड़ा पहले ही अपना प्रॉफिट बुक कर सकते हो। अगर अप्रोच करता है, टिकता है बाईस हज़ार सात सौ पचास साठ के ऊपर ठीक ठाक काम हो रहा है, सपोर्ट ले रहा है, तो ही आपको जो है अपसाइड प्ले करना है। बाईस हज़ार सात सौ नब्बे की तरफ अप्रोच कर सकता है, अदरवाइज ये वहीं से फॉल कर सकता है। यानी कि इस एरिया में आपको हमारे सेलर्स एक्टिव दिखाई देंगे। एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस हो सकता है क्योंकि दो बारी जो है यहाँ से इसने हर्डल फेस किया है, तो डेफिनेटली अब ईजी नहीं होने वाला है इसके ऊपर निकल पाना। तो आपको अकॉर्डिंग टू प्ले करना है अपसाइड पे। वहीं अगर मैं बात करूं डाउन साइड पे, देखो कौन से लेवल इंपॉर्टेंट रहेंगे Nifty 50 के लिए। अगर Nifty 50 बाईस हज़ार छः सौ बीस के नीचे टिके, बाईस हज़ार छः सौ बीस के नीचे टिक के कामकाज कर रहा है, इस लेवल के नीचे अगर टिक रहा है तो ही आपको डाउन साइड पे ध्यान रखना है, क्योंकि आज जो है इसी एरिया पे सपोर्ट लिया है, तो इसके नीचे अगर टिकता है तो ही आपको डाउन साइड प्ले करना है। टारगेट क्या होगा, बाईस हज़ार पाँच सौ साठ के आसपास अप्रोच करता हुआ दिखाई दे सकता है डाउन साइड पे Nifty 50. तो बाईस हज़ार पाँच सौ साठ इंपॉर्टेंट सपोर्ट बन सकता है। अगर बाईस हज़ार पाँच सौ साठ नहीं रुक पाता है तो नेक्स्ट फॉल इसके लिए बाईस पाँच सौ का होने वाला है, इंपॉर्टेंट सपोर्ट होगा। अगर बाईस पाँच सौ भी नहीं टिकता है तो आपको बाईस हज़ार चार सौ साठ और अस्सी के आसपास ये सपोर्ट लेता हुआ दिखाई दे सकता है। ध्यान रखना है बाईस पाँच सौ का इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। अगर ये एरिया पे सपोर्ट नहीं लेता है तो एक छोटा फॉल आ सकता है जो इसको बाईस साठ, बाईस चार सौ साठ या बाईस चार सौ अस्सी के आसपास लेके जाएगा और वहाँ से बाउंस बैक कर सकता है। तो ये आपको ध्यान रखना है। अगर कोई फॉल आता भी है तो इस एरिया में बहुत बड़ी मात्रा में हमारे सपोर्टर एक्टिव हैं, बायर्स एक्टिव हैं, तो आपको यहाँ पे Nifty 50 सपोर्ट लेता हुआ दिखाई दे सकता है। तो इस एरिया में आपको ध्यान रख के चलना है। अगर कोई भी फॉल आता है या कोई गैप डाउन आता है, ये गैप डाउन बाईस हज़ार पाँच सौ साठ की रेंज में आ रहा है तो बाउंस बैक होता हुआ दिखाई दे सकता है। तो इमीडिएट कोई भी कॉल पुट नहीं लेनी है, एक बारी देखना पड़ेगा किस तरीके से कामकाज हो रहा है, तो उसी के हिसाब से आपको अपनी कॉल और पुट पे काम करना है। इमीडिएट कोई भी गैप अप गैप डाउन पे आपको कॉल और पुट नहीं लेनी है, एक बारी सेटल होने देना है। सपोर्ट कहाँ बन रहा है, रेजिस्टेंस कहाँ बन रहा है, किस तरीके से कामकाज हो रहा है, उसी के हिसाब से अपने ट्रेड एग्जीक्यूट करने हैं। और मूविंग एवरेज को ही फॉलो करना चाहिए आपको। मैंने मूविंग एवरेज पे भी कुछ वीडियो बना रखी है तो उनको भी समझ लेना, देख लेना, आई बटन पे लिंक दे दूंगा। मूविंग एवरेज आपको काफ़ी बड़ी हेल्प करती है, तो समझते हुए चलोगे तो डेफिनेटली आपको ट्रेड लेने में थोड़ा सा हेल्प हो जाएगा, ठीक है। तो मूविंग एवरेज को भी लगा कर रखो, पचास वाली लगा लो, सौ वाली लगा लो, बीस वाली लगा लो, तो इसके अकॉर्डिंग आप अपने ट्रेड को भी निकाल पाओगे ठीक तरीके से, ठीक है। बात कर लेते हैं इसके ओ आई डाटा की। तो Nifty 50 की एवरेज क्लोजिंग आई है बाईस छः सौ बयालीस की। तो सबसे पहले आप बाईस हज़ार सात सौ, बाईस हज़ार आठ सौ, बाईस हज़ार नौ सौ पे देखोगे बड़ी मात्रा में कॉल राइट करके गए हैं, जिसके कारण आज Nifty 50 ने इमीडिएट जो रेजिस्टेंस फेस किया है ना बाईस हज़ार छः सौ साठ के आसपास, यही कारण है क्योंकि हर एक स्ट्राइक प्राइस पे बड़ी मात्रा में कॉल राइट करके जा रहे हैं आप देखोगे, और ओ आई चेंज भी ठीक ठाक हो रहा है, तो इतना ईजी नहीं होने वाला है Nifty 50 के लिए ऊपर की साइड रह पाना। तो ध्यान रखना है कि हडल फेस कर सकता है, बाईस हज़ार सात सौ पे हडल फेस कर सकता है, बाईस हज़ार आठ सौ पे हडल फेस कर सकता है। तो अगर आप अपसाइड प्ले कर रहे हो प्ले कर लेना, पर थोड़ा सा अपने प्रॉफिट बुकिंग पे भी ध्यान रखना। जो भी रिटेल ट्रेडर हैं आप ब्लाइंडली नहीं जाओगे, प्रॉफिट बुकिंग पे भी आपको फोकस करते हुए चलना है, क्योंकि ठीक ठाक मात्रा में जो है कॉल आउट हो रखी है, ऊपर जाने की क्षमता तो है पर ईजी नहीं होगा जाने में, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। वहीं पर अगर मैं बात करूँ पुट साइड पे, तो पुट साइड बाईस छः सौ पे देख लो, बाईस छः सौ पे एक लाख पैंतालीस हज़ार के आसपास बड़ी मात्रा में पुट राइट करके बैठे हुए हैं, यानी कि इंपॉर्टेंट सपोर्ट बना के बैठे हुए हैं बाईस हज़ार छः सौ पे। बाईस हज़ार सात सौ पे देखोगे एक लाख अस्सी हज़ार के आसपास पुट राइट हैं। तो अगर कोई फॉल आता है और बाईस हज़ार 500 पे ये फॉल आता हुआ दिखाई दे रहा है, 560 पे आता हुआ दिखाई दे रहा है, गैप डाउन आता हुआ दिखाई दे रहा है, तो यहाँ से आपको जो है Nifty 50 बाउंस बैक कर सकता है, क्योंकि बड़ी मात्रा में जो पुट राइट है इतना ईजी नहीं होगा इसको निकाल पाना एकदम। तो यहाँ से एक बाउंस बैक तो बनता है, तो वेट करके आप यहाँ से अपनी कॉल प्ले कर सकते हो। अगर किसी भी कारणवश कोई फॉल या गैप डाउन आता है तो यहाँ से आपको सपोर्ट लेता हुआ दिखाई दे सकता है Nifty 50, ये आपको ध्यान में रख के चलना है, ठीक है। चलते हैं Banknifty के लेवल देख लेते हैं कौन से इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो देखो Banknifty में कल मैंने एक लेवल डिस्कशन किया था आपको अड़तालीस हज़ार छः सौ पच्चीस का। अब मैंने बताया था अगर सपोर्ट बनता है अड़तालीस हज़ार छः सौ पच्चीस पर तो यहाँ से आपको एक बाउंस बैक आता हुआ दिखाई दे सकता है। तो Nifty बैंक में गैप अप आता है, गैप अप आने के बाद अगर आप देखोगे अड़तालीस हज़ार छः सौ पच्चीस यानी पैंतीस के आसपास इस रेंज में अगर आप देखोगे यहाँ पे सपोर्ट लेने के बाद ठीक ठाक बाउंस बैक हमें देखने को मिला है, जो इसको अड़तालीस नौ सौ और उनचास हज़ार के आसपास लेके जाता है। मैंने आपको समझाया भी था कि अपसाइड अगर आपको प्ले करना है तो अड़तालीस हज़ार नौ सौ के आसपास अपने प्रॉफिट को बुक करके चलना है, क्योंकि इसके बाद जो है Nifty 50 Nifty बैंक जो है एक ऐसे एरिया में पहुंच जाएगा जहां पे आपको हर्डल फेस करता हुआ दिखाई देगा ही देगा। तो अड़तालीस हज़ार नौ सौ, उनचास हज़ार नौ, उनचास हज़ार के लेवल के आसपास Nifty 50 के लिए बहुत बड़ी मात्रा में सेलर्स एक्टिव हैं और वहाँ पे इतना इजी नहीं होगा इसको निकाल पाना। तो एग्जैक्टली इसने उसी एरिया में जाके ये हर्डल फेस किया और वहीं से बड़ी गिरावट हमें भी देखने को मिली है, प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली है। तो जो मैंने लेवल बताए थे उसके अकॉर्डिंग आपको अड़तालीस हज़ार छः सौ पच्चीस, छः सौ तीस, छः सौ चालीस के आसपास से अपनी कॉल ले सकते थे, यानी कि इस रेंज से अपनी कॉल लेके आप प्ले कर सकते थे और आपका ठीक ठाक प्रॉफिट बन जाता और आप इजीली अपने प्रॉफिट को बना के आप ऑब्जर्व कर सकते थे मार्केट को। तो हम जो लेवल डिस्कशन करते हैं काफ़ी एनालिस्ट करके करते हैं, तो इसलिए लेवल को मार्क कर लिया करो ताकि आप लाइव मार्केट में इनके अकॉर्डिंग प्ले कर सकें, ठीक है। तो बात कर लेते हैं कल के लिए कौन से लेवल इंपॉर्टेंट रहेंगे Banknifty के लिए अपसाइड पे। देखो एवरेज क्लोजिंग अगर Banknifty की देखें तो अड़तालीस सात सौ तीस की आई है, तो आपको क्या ध्यान रखना है अपसाइड पे, अड़तालीस हज़ार सात सौ साठ का लेवल ध्यान रखना है। अगर Nifty बैंक इस एरिया के ऊपर टिकता है, निकलता है, अगर फ्लैट ओपनिंग होती है और अड़तालीस हज़ार सात सौ साठ के ऊपर टिकता है, निकलता है, तो यहाँ से आपको एक मूव आता हुआ दिखाई देगा अड़तालीस हज़ार नौ सौ का, ठीक है ना। इस एरिया में अपना प्रॉफिट बुकिंग पे ध्यान रखना है आपको, इस एरिया में प्रॉफिट बुकिंग पे ध्यान रखोगे। उसके बाद आपको क्या ध्यान देना है, अगर इस लेवल के बाद ऊपर जाता भी है Banknifty तो कहाँ तक जा सकता है, उनचास हज़ार के आसपास की रेंज आती हुई दिखाई देगी आपको, बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। यानी कि जो ये साठ वाली रेंज है ना, इस रेंज के बाद आपको ध्यान रखना है, अगर इस रेंज के ऊपर निकल भी रहा है तो इमीडिएट हर्डल इसके लिए उनचास हज़ार का रहेगा, तो इंपॉर्टेंट हर्डल रहेगा। तो आपको इस एरिया में प्रॉफिट बुकिंग करके बैठ जाना है और यहाँ से मूव आ सकता है उनचास हज़ार के आसपास, ज़्यादा से ज़्यादा उनचास उनचास हज़ार पचास साठ तक की रेंज में जा सकते हैं, ट्रैप कर सकते हैं। तो ध्यान रखना है उनचास हज़ार के ऊपर अगर ये टिकता है, बैठता है तो आप प्ले कर सकते हो, पर स्टॉप लॉस स्टिक फॉलो करना पड़ेगा क्योंकि ऊपर इसके लिए खुला आसमान रहेगा। टारगेट तो इसके लिए पचास हज़ार के हैंगे, पर आपको अपने प्रॉफिट पे भी ध्यान रखना है, अपने लॉस पे भी ध्यान रखना है कि अगर ये फॉल करता भी है तो आपको अपने आप को कैसे प्रोटेक्ट करना है। तो उनचास हज़ार के ऊपर इसके लिए खुला आसमान रहेगा, कहाँ तक अप्रोच कर सकता है, कहाँ से फॉल कर सकता है, तो इसलिए आपको केयरफुल होकर प्ले करना पड़ेगा अपसाइड पे। अगर bank H D F C bank support करता है, इंपॉर्टेंट रोल रहेगा, इसको आपको ट्रैक करके रखना पड़ेगा किस तरीके से कामकाज कर रहा है H D F C bank, क्योंकि पिछले दो दिन हो गए हैं कोई मूवमेंट देखने को नहीं मिला है। अगर H D F C bank move करता है और H D F C bank डेढ़ परसेंट दो परसेंट का मूव देने लग जाता है तो डेफिनेटली जो है Nifty बैंक आपको उनचास हज़ार के लेवल के ऊपर भी निकलता हुआ दिखाई दे सकता है। तो इसलिए आपको H D F C bank को फॉलो करके चलना पड़ेगा, किस तरीके से कामकाज कर रहा है इस पर ध्यान रखना है आपको, ठीक है। अगर कोई बड़ा गैप अप आता है, ध्यान रखना है ये गैप अप उनचास हज़ार की रेंज में आता है या अड़तालीस नौ सौ पचास साठ की रेंज में आता है, तो वहाँ पर आपको इमीडिएट कोई भी कॉल पुट नहीं लेनी है, वेट करना है किस तरीके से कामकाज करता है इस एरिया में। अगर हडल फेस कर रहा है डेफिनेटली फॉल कर सकता है उस एरिया से, क्योंकि बड़ी मात्रा में सेलर्स एक्टिव हैं, तो जल्दी ईजी नहीं होगा निकाल पाना, क्योंकि कंटिन्यूसली दो से तीन बारी इसी एरिया में हडल फेस करने के बाद वापस से फॉल करके दिया था। तो याद रखना है आपको अड़तालीस नौ सौ इस एरिया में जो है Nifty बैंक हडल फेस कर सकता है, तो यहाँ पे आपको बहुत केयरफुली होकर प्ले करना है। अगर हम बात करें डाउन साइड पे कौन से लेवल इंपॉर्टेंट रहेंगे Banknifty के लिए, देखो डाउन साइड पे आपको क्या ध्यान रखना है, अगर नीचे निकलता है अड़तालीस हज़ार सात सौ के नीचे, ठीक है, अड़तालीस हज़ार सात सौ का लेवल इंपॉर्टेंट रहेगा। अगर इस लेवल के नीचे कामकाज कर रहा है, इसी लेवल के नीचे टिक रहा है, तो आप प्ले कर सकते हो डाउन साइड पे। इस हज़ार पाँच सौ अस्सी का पहला टारगेट रहेगा, ध्यान रखना है अड़तालीस हज़ार पाँच सौ अस्सी का हमारा पहला टारगेट रहेगा। इस एरिया में आप प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हो, यहाँ पे आ सकता है, अप्रोच कर सकता है, सपोर्ट ले सकता है। अगर अड़तालीस पाँच सौ अस्सी खसकाता है तो यहाँ से आपको एक नया फॉल होता हुआ दिखाई दे सकता है। अड़तालीस हज़ार चार सौ चालीस का इंटरडे के अंदर ही ये आ सकता है और आपको इस एरिया में कहीं सपोर्ट आता हुआ दिखाई दे सकता है Banknifty के लिए। ध्यान रखना है यहाँ पे सपोर्ट बन सकता है अड़तालीस चार सौ अस्सी, अड़तालीस चार सौ चालीस एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट बन सकता है। अड़तालीस चार सौ चालीस के नीचे भी निकलता है, यानी कि नहीं टिक पा रहा है, तो यहाँ से ये फॉल कर सकता है अड़तालीस हज़ार तीन सौ तक। इंटरडे के अंदर इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा, इस एरिया पे आता हुआ दिखाई दे सकता है। ये आपको डाउन साइड पे ध्यान रखना है। अगर कोई बड़ा गैप डाउन आ जाता है, ध्यान रखना है, अगर कोई गैप डाउन आ जाता है और ये गैप डाउन आपको अड़तालीस हज़ार पाँच सौ अस्सी ये अड़तालीस हज़ार चार सौ चालीस के आसपास आता हुआ दिखाई दे रहा है, तो आपको ध्यान रखना है यहाँ से ये बाउंस बैक कर सकता है। तो आपको अकॉर्डिंग टू प्ले करना है। अगर सपोर्ट बना रहता है तो डेफिनेटली बाउंस बैक आएगा, नहीं तो अगर नहीं ये बना पाता सपोर्ट तो वापस से फॉल कर सकता है अड़तालीस तीन सौ की रेंज में और अड़तालीस दो सौ उनसठ के आसपास आ सकता है इंटरडे में ही अगर कोई फॉल आता है, क्योंकि ग्यारह तारीख की छुट्टी रहेगी तो मे बी प्रॉफिट बुकिंग ना हो जाए, तो इस चीज़ों को आपको ध्यान में रख के चलना है, ठीक है। और बात कर लेते हैं इसके ऑयल डाटा की, और कल आपको इन दोनों की एक्सपायरी होती हुई दिखाई देगी, Banknifty की और Nifty50 की, तो इसलिए केयरफुल भी रहना है, इस चीज़ को भी ध्यान में रखना है आपको, ठीक है। तो आज अगर आप देखोगे ओआई डाटा में तो ठीक ठाक मात्रा में आपको अड़तालीस सात सौ पे, अड़तालीस आठ सौ पे, अड़तालीस नौ सौ पे, उनचास हज़ार पे, ये पूरे स्ट्राइक प्राइस पे अगर देखोगे ठीक ठाक मात्रा में कॉल राइट हो रखी है, यानी कि ऊपर जाने अगर जाता भी है तो इतना ईजी नहीं होने वाला है, क्योंकि बड़ी मात्रा में कॉल राइट करके बैठे हुए हैं। अगर गैप अप आता है और ये गैप अप सस्टेन करता है उनचास हज़ार के ऊपर तो डेफिनेटली फिर शॉर्ट कवरिंग की तैयारी करेगा। अड़तालीस दो सौ, अड़तालीस उनचास दो सौ, उनचास तीन सौ ईजी मूव होने वाला है। अगर सस्टेन करता है गैप अप आने के बाद उनचास हज़ार के ऊपर टिकता है तो डेफिनेटली फिर ये अप्रोच कर जाएगा, जितने भी ये कॉल राइट करने वाले हैं ट्रैप हो जाएंगे और डेफिनेटली फिर ये ऊपर जाने वाला है, फिर तो कोई रोकेगा नहीं। तीन सौ, दो सौ, तीन सौ पॉइंट की एक रैली देखने को मिल जाएगी, ईजी होगी। तो आपको ध्यान रखना है गैप अप पे किस तरीके से कामकाज करना है वो आपको ध्यान में रख के चलना है। अगर मैं बात करूँ पुट साइड पे तो अड़तालीस पाँच सौ पे आप देखोगे तो एक लाख छियासी हज़ार के आसपास पुट राइट है, तो बिग सपोर्ट आपको अड़तालीस पाँच सौ पे देखने को मिलेगा। अगर कोई फॉल आता भी है तो आपको ठीक ठाक सपोर्ट जो है देखने को मिल जाएगा। अड़तालीस पाँच सौ पे, अड़तालीस चार सौ पचास साठ की रेंज में बाउंस बैक कर सकता है, क्योंकि इस एरिया में देखोगे ठीक ठाक मात्रा में पुट राइट है और एक बड़ा नंबर है। अगर कोई फॉल आता भी है तो यहाँ से डेफिनेटली आपको सपोर्ट लेता हुआ दिखाई देगा, ठीक है। तो इन चीज़ों को ध्यान में रख के आपको कल प्ले करना है। कल एक्सपायरी दोनों की रहने वाली, तो इसलिए मूवमेंट हो सकता है, तो केयरफुल होकर आपको प्ले करना है, कोई भी कैरी नहीं करनी क्योंकि छुट्टी रहेगी ग्यारह तारीख की, तो इसलिए कोई भी कैरी करके मत जाना, ठीक है। अगर कोई चीज़ नहीं समझ आ रही है तो आप कमेंट कर सकते हैं, हम उसका जवाब दे देंगे, रिप्लाई कर देंगे, चीज़ों को समझा देंगे। जब तक आप चीज़ें नहीं पूछोगे तब तक हम उसको कैसे समझा पाएंगे, तो चीज़ों को पूछते रहें, समझते रहें। और अगर हमारे लेवल ठीक लगता है तो लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन क्लिक कर लें ताकि आपके पास सारे नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पहुँचते रहें। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching my video friend, thank you, bye bye.